यहां दुनिया के अंदर आप किसी चीछ को मिटा नहीं सकते यह बी आपको ताज्यूंगidores दुनिया के अंदर जो भी चीज ए एक जर्रा भी है आप इसको खतन नहीं कर सकते निष्ट नहीं कर सकते आप कहें कि आप पेड़ है पेड़ कामने कागज बना लिया कागज हलका हो गया कागज को जला दे खतम हो जाएगा खतम हो जाएगा कागज छोटा हो जाएगा राग बन जाएगा और जला दे उड़ जाएगा, उपर चला जाएगा भाप बन जाएगा वापीस नीच आ जाएगा जिस पानी से बनाता ना पेर जिस से कागज बनाता वापीस वही आज़ता है इस काईना से कोई चीज आप खतम नहीं कर सकते जमीन पे जो है वो है ये अल्ला का मुजदा है तो हमको गोर करने के जोड़त है कि हम उसको गोर करें अल्ला की आयत चारो तरफ बिखरी पड़ी है हर चीज के अंदर अल्ला की आयत का आप देख सकते है वेजिस सब उसकी रहमत है पानी बरसाता है केसे गोर करें वाटर सैकल को आप पढए अगर वाटर सैकल पे खुषबे दे हैं तो चारचार कुषबे हो जाए पानी क्या होता है पानी क्य से चलता है अल्ला ने कहा है ये भी आपको आजीब लगेगा आपने कबी सुना ना हो कि जितना पानी जमीन जब शुरू हुई थी, जितना पानी इसके उपर है, इतना ही पानी है आस तक, एक जर्रा, एक गूंद भी कम नहीं हुआ, ना एक गूंद बढ़ा, इसको भी खतम नहीं कर सकता, इतना ही पानी है जमीन के उपर, जितना अल्ला ने एक बार में भेजा, ये कभी खतम नहीं हो सकता ना इसमें से कम पढ़ सकता ना जादा हो सकता है सब कुछ इसके अंदर है क्योंकि इसके अंदर हम जानते हैं कि पानी क्या है पानी हम पीते हैं फिर निकालते हैं आदमी की बोड़ी के अंदर सित्तर परसेंट पानी है सब को पता है, ये तो आम मेडिकल बात लेकिन ये उसके बाद में क्या होता है क्या पानी उसके साथ चला जाता है वो जमीन में जाता है, तो वापिस जमीन सोक लेती वो पानी, सित्ता परसेंट था वापिस देो, यही पर इतने ही रहेगा काम ज्यादा नहीं हो सकता अब एक को जला देता हो भाब बनके उड़ जाता है फिर वोई बरस के नीचे आ जाता है तो पानी भी नी जाता है इतना ही पानी तो ये सब चीजें अल्ला के निशानी है वो बरसाता है फिर वो समंदर में जाता है समुदर से फिर धाब बनती है फिर बादल जाते है बादल का एक अलग साइन से पूरा उसकी बे आप तेकिक करें वो पीने का पानी का होता है पीने का पानी पाड़ों के जमा होता है आप देखे जरने बेते हैं बारिस तो एक बार होती है दो महीने वो जरना पूरे साल बेत तो इतना पानी आया है कहां से वो अल्ला पीने का पानी वहीं रखता है पाड़ों पर इस ही आता है बाकी कुछ नीचे आता है समुद्रों में चला जाता है तो पाड़ों का पानी अल्ला पाड़ों पर रखता है जन्ने बेते हैं वो कुछ सीधा आ जाता है हम जिसे सूरत से उड़ जाता होगा फिर सूरत में इतनी गर्मी है सूरत से पानी उड़ जाता होगा कम केसे नहीं हुआ कम होता ही नहीं है क्योंकि अल्ला ने इस जमीन की आसपास लेयर बना दी है साथ लेयर इस जमीन की आसपास जिसकी वज़े से वो बच्छ जगे जाकर जम जाता वापिस आ जाता नीचे और लाने कुरान में फर्माए सूरे तारीख सूरे बच्छियां से आयत नमर 11 के अंदर के वास समाई जाती रज कि हम इस जमी से कोई भी चीज जो उपर जाती है वापिस लोटा देते नीचे वापिस आ जाती है तो यह लाने कुरान तो बादल का भी अपना एक निजाम है और तुम इस पर सोच से नहीं खास मिकदार में पानी दिया अल्ला ने इतना ही पानी था तुमारे लिए और बाकी जितना एक्ष्छा जमा दिया बरफ में पड़ा हुआ हो अब पिगल रहे थोड़ा थोड़ा तो दुनिया चला रही कि बरफ पिगल रही है यह नहीं कि दुनिया डूब जाए उसकी फि केड़, सब्जी, फल यह सारे उखते हैं यह की पानी है उससे अलग अलग गरीण उग्रा एक गरीण लगन चाहिए अब उसका बेंगन का पेड़, मेड़ पत्ते पत्ते तो हरे वीगन एक बेंगन conservationבה के पत्ते हरे तुप अदर वीचलर बीलक्ष यह वेसा सब बनता भी तो की चीज़े हैं सारी एक ही बीज आप यहां से उगाते हैं किसी चीज का सेमफल का और वहां से ले जाके दूसरी जमीन में उगाएंगे तो वह ही बीज है लेकिन टेस्ट अलग बदल जाएगा जमीन के अंदर अलग अलग यह क्यों यहां पर तो बहुत सरी निशानियां अलग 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 को खाले पाड़े को लाल पाड़े और धार आप नेटब सर्च करके देखना कलर फुल माउंटेन चाइना के अंदर आप देखेंगे आश्चेर पर में पढ़ जाएंगे आखेंगे फटी रजाएंगे आपके क्या ऐसा हो सकता है कि फट्तर के अंदर इतने कलर हो सकते हैं इतने कलर हैं आपड़ों के अंदर अलग ने कलर भी दिये तो कैसे हो गया यह सू पूछने की बात नहीं है, इसाब अल्ला की निशानिया है, और पहाड है, हर्याली वाले पहाड, एक सूके पहाड, जब पत्री पत्र, एक पे जो पेड़ी पेड़ लगे हुआ, अलगलग पाड, वह पत्रों में उग रहे हैं, रिगिस्तान है, समुंद्र है, उसके अंदर फिर गेराईया हैं, समुंद्र के अंदर बहुत सारी, और सबसे अदा कलर ये भी आपको पता चलेगा, सबसे अदा कलर अल्ला ने दिये ही पानी के अंदर है, जहां हर चीज गुल जाती है, और पानी के अंदर आप देखें, मचली आप चले जाओ, आपने देखिए हूँ पेदा की है, वो सितारे भी, तो ये सब चीजे गोर फिकर करने की है, इस पर इसे ही नहीं गुजर जाना जब अल्ला ने कहा, तो इसलिए कहा, अल्ला कोई बात इसे नहीं कहता है, तो इस पर हम गोर करें, क्योंकि इससे क्या होगा, कि इससे होता है, किस तरह पानी के गया, एक में से जहर बन गया, एक से किसी से नशा बन रहा है, तो सब चीजे हम देख रहे हैं, तो यह सब चीजे क्या होगा, इस पर जब गोर करेंगे, तो अल्ला की अजबत का एसास होगा, कि वो कौन है, फिर हमको सुनेंगे न अभी का भाई न अजान दी, अल्ला आउ अ अख़ाये, यह जब हमको मालूं पढ़ेगा ने कि अल्ला आउ अख़ाया, वो कितना बड़ा है, तो जब यह गोर करेंगे तक पता चलेगा, फिर हम सुनेंगे, अल्ला आउ अख़ाये में, और एक आयत को लिए, इस पर गोर करें, गोर करें, गोर करें, यह बी यह भी कर दो कर दो